अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। मैंने अभी रिसेंटली आज़ादी सेल में Daraz से एक ऑर्डर किया था sandisk का micro S D memory card. तो मैंने सोचा उसका आपके लिए रिव्यू बनाऊँ, मुझे क्योंकि ऑर्डर आज रिसीव हुआ, जबकि डेडलाइन जो थी वो नाइनटीन अगस्त थी, बट एक दिन पहले जो है वो मुझे ऑर्डर डिलीवर हो चुका। मैंने जिस स्टोर से परचेज़ किया था उस स्टोर पे मैं आपको लेके आया हूँ पहले तो। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ हैं, काफ़ी अच्छा जो है उनका फीडबैक है कस्टमर्स को। ये मल्टी सॉल्यूशंस है कराची में, जहाँ से मैंने ऑर्डर प्लेस किया था। 92% इसकी पॉजिटिव रेटिंग है। इसके अलावा मैं आपको इनका स्टोर भी विज़िट कराता हूँ ताकि आपको ये आइडिया हो कि इनके पास और क्या क्या प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। मैंने जो नोटिस किया कि इनके पास ज़्यादातर स्टोरेज डिवाइसेस हैं, लाइक माइक्रो एस डीज़ हैं, फ्लैश ड्राइव्स हैं, इसके अलावा हार्ड डिस्क ड्राइव्स हैं पोर्टेबल। तो इस तरह के जो स्टोरेज डिवाइसेस हैं इनके पास अवेलेबल हैं। जो डी डी आर रैम्स हैं वो भी अवेलेबल हैं इनके पास। तो ये आप इनका स्टोर देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी वैरायटी है विद प्राइसेस और फ्री शिपिंग ये ऑफ़र कर रहे हैं आज़ादी सेल के अंदर। इसके अलावा प्राइसेस बहुत नॉमिनल है। मैंने कंपेयर की दूसरे सेलर से और जो Daraz मॉल है उसकी प्राइसेस से, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस मुझे फील हुआ। इसलिए मैंने नॉर्मली मैं Daraz मॉल के अलावा ऑर्डर नहीं करता Daraz से, because reliability का एक इशू आता है। बट मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। जब हम किसी को क्रिटिसाइज़ करते हैं कहीं गलत जगह पर, तो जो अच्छा है उसको ऑब्वियसली हमें अप्रिशिएट भी करने की ज़रूरत होती है। एक जो रिव्यू बनाता है उसका ये फ़र्ज़ बनता है कि वो ऑनेस्ट अपना ओपिनियन दे हर चीज़ के बारे में, चाहे वो नेगेटिव हो चाहे वो पॉजिटिव हो। तो ये आप इनका स्टोर प्रॉपरली देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं आपको इनकी जो स्टोर की प्रोफाइल है वो भी दिखा दूँगा, तो आप वीडियो में देख लीजिएगा कि इनकी जो स्टोर की प्रोफाइल है उसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रेटिंग है और चार साल से Daraz पे रजिस्टर्ड हैं और इन्होंने काफ़ी सारे ऑर्डर्स अपने डिलीवर किए हैं। बहुत ही अच्छा रिस्पांस, बहुत ही ज़बरदस्त delivery, mean within time period जो है उन्होंने डिलीवर कराया ऑर्डर, और मेरा अच्छा बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रहा। क्योंकि नॉर्मली जो डिफरेंट सेलर्स होते हैं वहाँ से अक्सर लोग जो है वो कहते हैं जी फ्रॉड हुआ, ये हुआ। तो मैं इसीलिए ये वीडियो आपके लिए लेके आया, मैं इसमें आपको अनबॉक्सिंग भी दिखा दूँगा और आपको उससे आइडिया हो जाएगा कि ये बहुत ही रिलायबल सेलर है। ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ये मेरा पैकेज है, मुझे रिसीव हुआ था। ये मैं पैकेज को अनबॉक्स कर रहा हूँ। तो अनबॉक्स करने के बाद अनफॉर्चुनेटली मैंने स्टैंड का यूज़ नहीं किया। अगर मैं करता तो ज़्यादा अच्छी वीडियो बन सकती थी, बट अभी आप इस पर गुजारा कर लीजिए। ये sandisk का one twenty eight G B card है जो मैंने ऑर्डर किया और मुझे जो इसकी कॉस्ट आई वो तकरीबन इक्कीस सौ छियासठ रुपये आई थी total cost with delivery after discount. तो मैं आपको इसकी इनवॉइस भी दिखा देता हूँ, आप ये देख लीजिएगा इनवॉइस, ठीक है। और इसके बाद मैं इसको अनबॉक्स करने के लिए मीन्स मैं इसको सीज़र का यूज़ कर रहा था, बट अनफॉर्चुनेटली सीज़र से ये ओपन नहीं हुआ।
तो मुझे बहुत ही बेतुके तरीके से जो है वो कार्ड को निकालना पड़ा ताकि आपको मैं दिखा सकूँ। और मेरा इसमें मेरी फ़िंगर भी डैमेज हुई, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुई वीडियो बनाने में। बट मैंने कोशिश की कि आपके लिए बेहतर वीडियो बना के लाऊं ताकि आपको एक अच्छा आइडिया हो इस चीज़ का। और ये आप देख सकते हैं मेड इन ताइवान है। ऑल्दो कि इस पर लिखा हुआ टेन इयर्स वारंटी, बट जो सेलर्स ने सेलर ने मेंशन किया है वो फाइव इयर्स वारंटी मेंशन किया हुआ है। तो I am not sure कि ये क्या सीन है, बट ठीक है, five years are more than enough. तो ये मेमोरी कार्ड है बेसिकली। मुझे बड़े ही बेतुके तरीके से मैंने आपको बताया निकालना पड़ा क्योंकि मेरी फिंगर डैमेज हो गई थी और मेरे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ इसको निकालना। बट मैंने कोशिश की कि आपको हर तरह से हर चीज़ इसकी दिखा दूं ताकि आपको बहुत बेहतर आइडिया हो। जो भी इस तरह की प्रोडक्ट्स को ऑर्डर करना चाहता है तो उसके लिए एक प्लस पॉइंट है कि वो इस तरह के रिव्यूज़ चेक करके और अपना ऑर्डर प्लेस कर सकता है। मैंने मेमोरी कार्ड को जब अपनी डिवाइस में इंसर्ट किया, मेरे पास सैमसंग ए थर्टी टू है, तो सही मीन्स परफॉर्म किया कार्ड ने। कोई भी मुझे कहीं भी लैग वगैरह, कोई भी स्पीड का इशू, कोई भी ऐसा फेस नहीं करना पड़ा। और मैं आपको वीडियो में दिखा दूंगा कि मुझे इसकी जो कैपेसिटी मिली वो means one twenty eight G B में से मुझे one one nine G B मुझे मिली, जो कि बहुत अच्छी है। क्योंकि सैमसंग के मोबाइल में ये बहुत अच्छा बेनिफिट है कि आप एक्सपेंड कर सकते हैं काफ़ी सारे मोबाइल में मेमोरीज़, तो लाइक मेरे जैसे लोग जो वीडियोस बनाते हैं उनके लिए बहुत बेहतर रहता है। तो I hope कि आपको आज का रिव्यू पसंद आया होगा। अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। फिर इंशाअल्लाह किसी और वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।